चलो बेटा चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं CONSUMER PROTECTION, पहले चैप्टर का बेस, ठीक है बाबू। इंडिया में मोर देन हंड्रेड लॉ ऐसे हैं जो कंज्यूमर को प्रोटेक्शन देने का काम करते हैं, सौ से भी ज्यादा कानून है, ठीक है। पर उसमें से कुछ कानून बहुत फेमस हुए हैं, ठीक है। किसी पॉइंट ऑफ टाइम तक आपके कोर्स में दस लॉ थे, ठीक है, लेकिन बेटा वो इलिमिनेट कर दिए गए हैं। अब बचा क्या है? सिर्फ एक बचा है, CONSUMER PROTECTION ACT 1986, ठीक है। तो हमने उसकी बात करनी है, CONSUMER PROTECTION ACT 1986 की। लेकिन पहले बेस बता देता हूं, कंज्यूमर को जरूरत क्या थी प्रोटेक्शन की। बेटा जिसका जब मन आया उसने कंज्यूमर को एक्सप्लॉइट करा हर तरीके से, black marketing, adulteration, misleading advertisement, हर एक ने जिसका जिस मैन्युफैक्चरर का जिस तरीके से मन आया वो उस तरीके से एक्सप्लॉइट कर रहा है, ठीक है। इसलिए कंज्यूमर को कहीं ना कहीं प्रोटेक्शन चाहिए बेटा, ठीक है। 1986 से पहले का एक इंसिडेंट बताता हूं और उसके बाद का भी एक इंसिडेंट बताता हूं, दो इंसिडेंट बताता हूं आपको तो समझ में आएगा कि कितना तगड़ा लॉ है ये कंज्यूमर के लिए, ठीक है। बेटा CONSUMER PROTECTION ACT 1986 में पास हुआ, ठीक है, तो हम इसको बोलते हैं CONSUMER PROTECTION ACT 1986, ठीक है। इस एक्ट ने क्या किया बेटा, कंज्यूमर को हद से ज्यादा पावर दे रखी है, ठीक है। और मैन्युफैक्चरर हो, कोई भी प्रोड्यूसर हो, कोई भी सर्विस प्रोवाइडर हो, सब इससे डरते हैं। ये एक्ट बहुत खतरनाक है। पावर इतनी खतरनाक है कि एक कंपनी हुआ करती थी जो मैच बॉक्स बेची, बेचा करती थी, माचिस की तिलियों की डब्बी बेचती थी, माचिस की तिलियां बेचती थी। वो कंपनी क्लेम किया करती थी हमारी हर मैच बॉक्स में हंड्रेड मैच स्टिक है, सौ माचिस की तिलियां, ठीक है। एक कंज्यूमर वेला पूरा बंडल मंगा कर बैठ गया, गिननी शुरू, पहले में 99, दूसरे में 100, किसी में 98, चार पांच में 100 निकली, चार पांच में नहीं निकली। उसने उठाकर कंज्यूमर कोर्ट में केस कर दिया कि ये कंपनी क्लेम करती है 100 मैच स्टिक है और नहीं है। बेटा जज भी वेला, जज ने भी गिननी शुरू कर दी, ठीक है, और वो 100 नहीं निकली कहीं मैच बॉक्स में से। बेटा एक करोड़ रुपए की पेनाल्टी मिली, एक रुपए के पीछे। बाकी आप समझदार हो कि कितना, कितनी ज्यादा पावर हमें दी गई है, ठीक है। एक आधी बात और करता हूं बेटा, 1986 से पहले के एडवर्टाइजमेंट कुछ ऐसे होते थे, मैं किसी कंपनी का नाम नहीं ले रहा लेकिन बात करता हूं। जम्स बिफोर यूजिंग कोई भी प्रोडक्ट, या डेंड्रफ बिफोर यूजिंग किसी भी शैम्पू की बात कर लो, ठीक है, कंपनी का नाम मत बोल भाई, ठीक है, या बोलो आप, अ, मतलब जम्स या कह लो डेंड्रफ, ये सब कुछ होता था, ठीक है। और आफ्टर यूजिंग प्रोडक्ट जम्स गायब, डेंड्रफ गायब, hair fall before using our product, after गायब। आप भी जानते हो, मैं भी जानता हूं, हंड्रेड परसेंट कोई चीज तो होती नहीं, बल्कि केमिकल से भरी हुई चीजें ज्यादा ही हो जाता होगा, कम तो कुछ नहीं होता, ठीक है। ये गायब कर देते थे, कंज्यूमर ने केस कर दिया उठाकर।
और कंपनीज ने करोड़ों करोड़ों भुगते हैं। और आज की तारीख में ऐड आता है germs before using Dettol, after using Dettol, मतलब अब डेटॉल भी जर्म छोड़ने लगा, ठीक है। डैंड्रफ बिफोर यूजिंग कुछ भी ट्रेस में, आफ्टर यूजिंग ट्रेस में डैंड्रफ अभी भी रहता है। कोई नहीं बोलता हंड्रेड परसेंट, बोल भी नहीं सकता, मजाल भी नहीं है बेटा। ये जो होते थे ना, इन्हीं को बोलते हैं मिसलीडिंग एडवर्टाइजमेंट, मिसलीड करना कंज्यूमर को, ठीक है। और आज की तारीख में CONSUMER PROTECTION ACT 1986 आ जाने के बाद सब ठीक हो चुके हैं बेटा, सबको डर लगता है, हर प्रोड्यूसर, हर सेलर, हर सर्विस प्रोवाइडर डरता है इस लॉ से। क्या क्लियर है हम इस बात पर? ठीक है, बेस ये था। अभी स्टार्ट करते हैं हम थोड़ा सा। सबसे पहले मैं कुछ बात करूँगा CONSUMER PROTECTION ACT 1986 की। और एक बात और समझ लेना बेटा, कोई भी बात सीक्वेंस से नहीं है, पूरा चैप्टर सीक्वेंस से नहीं पढ़ना, लेकिन हाँ पढ़ना पूरा चैप्टर है, ठीक है। मेरे को पता है करेक्ट सीक्वेंस क्या है, मैं वैसे कराऊँगा, समझ हर अक्षर आ जाएगा, परेशान कुछ नहीं होना आपने, ठीक है। तो बेटा सबसे पहले बात कर रहा हूँ CONSUMER PROTECTION ACT 1986 की। अभी आपको नहीं पता कहाँ लिखा है ये वर्डिंग, कहीं नहीं कुछ देख रहे हो आप नोट्स में से, सब मेरी तरफ ही है, ठीक है। बेटा इसने ना तीन बहुत बड़े बड़े काम कर दिए जो कोई लॉ नहीं कर पाया, बहुत बड़े बड़े काम। सबसे पहला काम इसने क्या करा बेटा, इसने कंज्यूमर को राइट्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज दे दी, ठीक है। ये वही राइट है बेटा जो कभी ना कभी आप कहीं ना कहीं पढ़कर आते हो, ठीक है, कभी ना कभी कहीं ना कहीं पढ़कर आते हैं हम इसको, नाइन्थ में टेंथ में, ठीक है। पर बेटा हमने उस पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं पढ़ा होता जहाँ आज पढ़ने वाले हैं, ठीक है ना। वहाँ तो बेटा रटने के लिए पढ़ा है, यहाँ तो बेटा ये देखना है लॉ ने हमें क्या दिया है, ठीक है। और एक बात और समझ लेना, सीक्वेंस में हमेशा ऐसे ही बोला जाता है, बोलने के लिए हमेशा ऐसे ही बोला जाता है राइट्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज, पर सही बात पता है क्या, रिस्पॉन्सिबिलिटीज एंड राइट। बेटा हमारे को कुछ लॉ ने 10 रिस्पॉन्सिबिलिटी दिया और 6 राइट दिए हैं, लेकिन ये राइट हमें तभी हैं जब हम अपनी 10 रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी कर लेते हैं। हम ये सोचे ना सिर्फ अधिकार अधिकार, सिर्फ राइट राइट, ऐसा कुछ नहीं है बेटा। सबसे पहले आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज आती हैं, तब आते हैं राइट, ठीक है। ये बात मैं प्रूव भी करूँगा कुछ देर में कि पहले हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, बाद में मिलेंगे हमारे को राइट, ठीक है। दूसरा काम इन्होंने क्या करा बेटा, इन्होंने काम किया थ्री टीयर मशीनरी बना दी, मतलब बेटा 3 लेवल पर कोर्ट एस्टैब्लिश कर दी। हर डिस्ट्रिक्ट में कंज्यूमर कोर्ट है आज की तारीख में, स्टेट लेवल पर कंज्यूमर कोर्ट है as well as national level, ठीक है। और ये बेटा नॉर्मल कोर्ट्स की तरह नहीं है, ये जनरली फास्ट ट्रैक कोर्ट होती है जो जल्दी जल्दी जजमेंट देती है। अदरवाइज तो बेटा 20-20 साल इंडिया में जजमेंट लेने में निकल जाता है। ये थ्री टीयर मशीनरी क्या बोल रहे हैं बेटा, 3 लेवल पर कोर्ट है, हर डिस्ट्रिक्ट में है कंज्यूमर कोर्ट, स्टेट लेवल पर है as well as national level पर है, ठीक है। और बेटा का, क्या काम किया गया बेटा, 3 लेवल पर ही CONSUMER PROTECTION काउंसिल बनाई गई, कंज्यूमर ऑर्गेनाइजेशन कह लो, कंज्यूमर एसोसिएशन कह लो, कंज्यूमर सोसाइटीज कह लो, ये सब एक ही बात है, कुछ भी कह लो आप, कंज्यूमर ऑर्गेनाइजेशन कह लो, कंज्यूमर एसोसिएशन कह लो, कंज्यूमर सोसाइटीज कह लो या CONSUMER PROTECTION काउंसिल कह लो, one and the same thing. Three, तीन लेवल पे बना सकते हो, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी बना सकते हो, स्टेट लेवल पे भी बना सकते हो और नेशनल लेवल पे भी बना सकते हो। अब यहाँ एक बात कर देनी बड़ी जरूरी है, what do you mean by consumer association, what do you mean by consumer societies. बेटा देखो एक बात समझ लो, कंज्यूमर ना हमेशा अनऑर्गेनाइज्ड रहा है पुराने जमाने में। अनऑर्गेनाइज समझते हो, इकट्ठा नहीं था कभी, ठीक है। अभी एक कंज्यूमर के साथ कोई ठीक ठाक कंपनी कोई धोखाधड़ी कर ले या डुप्लीकेट प्रोडक्ट सप्लाई कर दे तो कंज्यूमर के साथ कोई खड़ा नहीं होता था, ठीक है ना। आप एक कंज्यूमर, ठीक है, और वो एक कंपनी दस हजार करोड़ की, आपको डर लगता था यार कंपनी के खिलाफ केस करूँगा मेरे पैसे लगते चले जाएँगे, लगते चले जाएँगे, मैं तो कंगाल हो जाऊँगा, कंपनी का कुछ बिगड़ेगा नहीं। कभी इकट्ठा ही नहीं होते थे बेटा, कोई आपके साथ ही नहीं लगता था, अकेले ही रह जाते थे हमेशा। बेटा CONSUMER PROTECTION एक्ट 1986 ने आपको पावर दी टू फॉर्म कंज्यूमर सोसाइटीज, मिल जाओ सारे कंज्यूमर इकट्ठे, और आपको इतनी ज्यादा पावर दे दी गई कि कंज्यूमर के बिहाफ तक पर केस कर सकते हो। आपने साइन कर दिया, कंज्यूमर ने जो केस करना चाहता है साइन कर दिया, भाई आइयो मत दोबारा कभी, पूरा केस लड़ लेंगे कंज्यूमर सोसाइटी अकेले, तेरे आने की जरूरत ही नहीं है। इतनी ज्यादा पावर दे दी गई इनको, ये, ये सब हमारे प्रोटेक्शन के लिए, ठीक है। समझ में आई बात क्या कहना चाहता हूँ, ठीक है बेटा। और तो और खाली साइन कर दो वो भी बात ठीक है, कई बार तो कंज्यूमर सोसाइटीज अपनी जेब से पैसा लगा देती है, कंज्यूमर तेरे को पैसा भी नहीं खर्चना, जितना भी हियरिंग में चार्जेस आएँगे वो सब हम देखेंगे, जितनी भी लॉयर की फीस होगी सब हमारे जेब में, तेरे को कुछ नहीं करना, तो घर बैठ। तो केस करना चाहता था ना, साइन कर और घर बैठ जा बस। बेटा पूरा केस डिफेंड कर देंगी और जीतने के बाद सारा पैसा भी आपके घर दे जाएँगी। इतनी खतरनाक चीज। एसोसिएशन की पावर का मैं जिक्र करूँगा बेटा, आपको बताता हूँ एसोसिएशन क्या चीज होती है। बेटा सहारनपुर में भी एक एसोसिएशन है, Saharanpur chartered accountant association, S C A A. अब तेरे को, आपको एसोसिएशन की पावर दिखाता हूँ बेटा। देखो क्या होता है, आप एक चार्टर्ड अकाउंटेंट हो, सहारनपुर में प्रैक्टिस करते हो, आप जीएसटी डिपार्टमेंट में जाते हो, आप इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में जाते हो, आपकी नोकझोंक हो जाती है, ठीक है, केसेस को लेकर नोकझोंक हो जाती है। तो बेटा वो समझता है कि वो सरकारी अधिकारी है, उसको कोई छू नहीं सकता, उसको कोई कुछ कह नहीं सकता, तो कई बार वो बहुत ज्यादा बदतमीजी पे भी उतर आते हैं, ठीक है। अब आप ये बात समझो, एक अकेला इंसान कुछ नहीं कर सकता, और एसोसिएशन की पावर आज की तारीख में किसी के साथ भी कुछ हो जाता है, ग्रुप में मैसेज आता है, सौ लोग इकट्ठे हो जाते हैं, ये होती है एसोसिएशन की ताकत।
फिर सामने वाले को ही झुकना पड़ता है। समझ में आई बात? एसोसिएशन की ताकत क्या है? यही बात कंज्यूमर एसोसिएशन के साथ है बेटा। एक अकेला कुछ नहीं कर पाएगा शायद, बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज हैं बैठी हुई इंडिया में, ठीक है। और अगर आप एक हजार लोग हो, दस हजार लोग हो, एक लाख लोग हो, तो आप समझ सकते हो आपकी आवाज कहां तक जा सकती है। ठीक है जी, इस पॉइंट ऑफ व्यू पे क्लियर है हम बिल्कुल। तीनों बात समझ आई। CONSUMER PROTECTION ACT 1986 ने क्या किया, हमारे को छह राइट दिए, दस रिस्पॉन्सिबिलिटी दी, थ्री टीयर मशीनरी एस्टैब्लिश करके दी, district forum, state forum and national forum, ठीक है। और बेटा तीन लेवल पर CONSUMER PROTECTION COUNCIL बनाने की परमिशन दी गई, डिस्ट्रिक्ट लेवल पर भी बना सकते हो, स्टेट लेवल भी बना सकते हो और नेशनल लेवल भी, ठीक है जी। बढ़े आगे, इतनी बात ओके। बेटा सबसे पहले पढ़ेंगे हम राइट्स, ठीक है। आपको नोट्स नहीं देखने प्लीज, ठीक है। मैं हर बात क्लियर कर दूंगा, हर अक्षर क्लियर कर दूंगा, नोट्स मत उठाना बस, ठीक है, जब तक मैं नहीं कहता, ठीक है। पहले राइट्स। और एक बात बता देता हूं बेटा, जितनों का लिखने में ध्यान है ना और जितनों का नोट्स पढ़ने में ध्यान है, आप परेशान हो जाओगे बेटा। जो चीज दिमाग में फीड करनी चाहिए उसको आप लिखना शुरू कर देते हो, क्यों इतना परेशान हो रहे हो? मैं बोल रहा हूं हर अक्षर क्लियर हो जाएगा, ठीक है। घर जाकर पढ़ लेना, तब भी कोई प्रॉब्लम आई तब भी मैं यहीं हूं, ठीक है। चलो बेटा, सबसे पहले नोट्स में देखोगे तो राइट टू सेफ्टी दिया गया है, लेकिन मुझे पहले बात करनी है राइट टू इन्फॉर्म की। सबसे काम की बात, राइट टू इंफॉर्मेशन। आपको राइट टू इन्फॉर्म है, हमें राइट टू इन्फॉर्म है, हर कंज्यूमर को इंडिया में राइट टू इन्फॉर्म है। समझते हो राइट टू इन्फॉर्म के इफेक्ट क्या है? बेटा देखो, आज की तारीख में क्योंकि हमें राइट है इन्फॉर्म होने का, इंडिया में जितनी भी पैक्ड कमोडिटी बिकती है उसके ऊपर बहुत सारी इंफॉर्मेशन प्रिंट करना कंपलसरी है। और आप देखते हो MRP, net weight, gross weight, vegetarian mark, non vegetarian mark, manufacturing date, expiry date, content, caution in use, process of making, ingredients और भी पता नहीं क्या क्या। क्यों? क्योंकि बेटा हमें राइट है इन्फॉर्म होने का, इसलिए कोई भी सप्लायर बेटा आपको पैक्ड कमोडिटी सप्लाई नहीं कर सकता बिना ये जानकारी दिए। और अगर वो ऐसा कर रहा है तो बेटा वो आपका राइट टू इन्फॉर्म हर्ट कर रहा है। समझ में आई बात? मैं पक्का बोलता हूं आपने नाइन टेंथ में पढ़ा है, पर बेटा आपने इस पॉइंट ऑफ व्यू से कभी नहीं पढ़ा है कि हम केस कर सकते हैं अगर हमारा राइट कोई हर्ट हो रहा है तो। बात समझ में आई? राइट टू इन्फॉर्म इतना सा है, समझ में आई? ठीक है ना, पक्की बात? क्योंकि हमें राइट इन्फॉर्म होने का, इसलिए इंडिया में जितनी भी पैक्ड कमोडिटी बिकेंगी इतनी सारी इंफॉर्मेशन के साथ बिकेंगी।
ठीक है, चलो दूसरी बात करते हैं बेटा, राइट टू चूज फ्रॉम या राइट टू चॉइस भी बोलते हैं बेटा, जो आपको सही लगे वो कर लेना। ठीक है, राइट टू चॉइस और राइट टू चूज फ्रॉम। लो एक बात और करता हूं बेटा, राइट टू चूज का मतलब क्या होता है? हमें राइट है चूज करने का, आपको पता है। इसलिए बहुत सारे मैन्युफैक्चरर जब प्रोडक्ट निकालते हैं तो बहुत सारे साइजेस में निकालते हैं, बहुत सारे प्राइजेस में निकालते हैं, बहुत सारी क्वालिटीज में निकालते हैं। मैगी छह रुपए, बारह रुपए, बीस रुपए, चालीस रुपए, जैसा आपका चॉइस है। ठीक है, कोई अपनी फैमिली का एक लौता मेंबर है, उसका मैगी खाने का मन है, शायद छह रुपए या बारह रुपए वाली बहुत है। किसी की फैमिली बहुत बड़ी है तो चालीस रुपए के भी कई पैकेट चाहिए। बेटा आपको राइट है चूज करने का, आप करो ना चूज, ठीक है ना। और एक बात और सुन लो, मैं केस स्टडी के पॉइंट ऑफ व्यू से एक बात कर देता हूं, मैंने नोट्स में लिखी है, जब पढ़ोगे पता लगेगा। बेटा कोई भी मैन्युफैक्चरर आपको इंसिस्ट नहीं कर सकता कि एक पर्टिकुलर ब्रांड का ही प्रोडक्ट खरीदो। आप किसी शोरूम में जाते हो और बेटा बार बार आप, मैं, मैं बहुत अच्छे से जानता हूं बेटा, मार्केटर आज के तारीख में जो, अ, मार्केटिंग डिपार्टमेंट के लोग हैं, जो सेल्स पर्सन है, बहुत तंदुरुस्त है, इतनी खतरनाक मार्केटिंग करते हैं बेटा, वही बेचने की कोशिश करते हैं जिसमें उनका मार्जिन सबसे ज्यादा है। आज आप एसी खरीदने चल दो बेटा, उस शोरूम में मान लो दस ब्रांड के एसी हैं, आपको प-, पक्का बोल रहा हूं ये बताएगा ये बहुत अच्छा है, इसमें इतने फायदे हैं। बेटा वो इनडायरेक्टली इंसिस्ट कर रहा है पर आप कर नहीं सकते। वो क्या कर रहा है बेटा, आपका राइट टू चूज हर्ट कर रहा है, क्योंकि आपको राइट है चॉइस का, आपको राइट टू चूज है, उसको नहीं है। अगर वो आपको इंसिस्ट कर रहा है तो राइट टू चूज हर्ट कर रहा है। और ऐसे ही केस स्टडी आती है पेपर में। आप किसी पर्टिकुलर ब्रांड के शोरूम में एंटर करें और मैन्युफैक्चरर ने आपको इंसिस्ट करा इस पर्टिकुलर ब्रांड का प्रोडक्ट बाय करो, कौन सा राइट हर्ट करा, तो आप बहुत समझदार हो। मैं आधी केस स्टडी यहीं पर बोल देता हूं मेन बैच में, ठीक है। जब पढ़ोगे उठाकर एपीसी की बुक देखना जरा, ये केस स्टडी नजर आएगी आपको, सुभाष दे में भी नजर आएगी, ठीक है। बात समझ में आई? दोनों बातें क्लियर हैं? अगली दोनों बातें साथ साथ बेटा, एक है राइट टू बी हियर्ड या राइट टू रिप्रेजेंटेशन भी बोलते हैं लोग इसको, और बेटा राइट टू सीक रिड्रेसल। अब ये बहुत बहुत काम की बात है, इसका मैं आगे भी इस्तेमाल करूंगा दोनों चीजों का, इसका इस्तेमाल आगे बहुत होगा बेटा। राइट टू बी हियर्ड और राइट टू सीक रिड्रेसल। अब ये बात समझो, राइट टू बी हियर्ड मतलब आपकी बात को सुना जाएगा। कंज्यूमर अगर आपके साथ कोई धोखाधड़ी कर रहा है, कोई आपको एक्सप्लोइट करने की कोशिश कर रहा है, कोई आपके साथ अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस कर रहा है, तो आपकी बात को सुना जाएगा। सुना जाएगा, कौन सुनेगा बेटा? अगर डायरेक्टली कोर्ट को सुनाने लग गए तो प्रोड्यूसर मैन्युफैक्चरर को तो बहुत डर लगता है। हम डायरेक्टली कोर्ट को सुना आए, एक रुपए के पीछे एक करोड़ की पेनल्टी है, तो डर गए सारे प्रोड्यूसर सेलर। उन्होंने कहा अच्छा एक काम करना, अगर हमसे कोई गलती हो गई जाने में अनजाने में, तो एक काम करना, सबसे पहले हमें ही सुना दो। कैसे सुना दो? हमने कस्टमर केयर नंबर इशू कर दिए।
कस्टमर केयर नंबर बोल लो या कस्टमर ग्रीवेंसेस सेल बोल लो या कुछ भी बोल लो। आज की तारीख में हर बड़ी कंपनी का टोल फ्री नंबर, अरे टोल फ्री नंबर भी बोल लो, लो ठीक है, बात समझ में आई है हर बड़ी कंपनी का, क्योंकि वो कहता है पहले हमें सुना दो, अगर हमारे से सेटिस्फाई नहीं है तो कोर्ट को सुना देना ना। समझ आई बात? तो आपकी बात को सुना जाएगा अगर आपके साथ कोई एक्सप्लॉइटेशन हुई है, वो नहीं सुनेंगे तो कोर्ट सुन लेगी पक्का आपकी बात। ठीक है, ठीक है। Right to seek redressal is the extension of right to be heard. बेटा ये क्या कहता है? ये कहता है अगर सच में ही धोखाधड़ी हुई है, कोर्ट ने सुन लिया, कोर्ट ने माना कि धोखाधड़ी हुई है, तो बेटा आपको कंपनसेशन पक्का दिलवाई जाएगी। राइट टू सीक रिड्रेसल क्या कहता है? कंपनसेशन मिलेगी आपको, धोखाधड़ी करी है तो कंपनसेशन पक्का देंगे आपको। बेटा जनरली अभी देखो कंपनसेशन में एक छोटी बात कर रहा हूं, जनरली जो कंपनसेशन मिलती है वो आर क्यूब की फॉर्म में मिलती है। मैं हमेशा इसे आर क्यूब बोलता हूं, आर क्यूब क्यों बोलता हूं समझो बेटा। या तो ऑर्डर ये आ सकता है repair the defect from the product, या आ सकता है बेटा रिप्लेस the product, या बेटा आ सकता है रिफंड द प्राइस पेड। तीनों आर से स्टार्ट है इसलिए इसको प्यार से बोलता हूं आर क्यूब। बेटा आपने कोई प्रोडक्ट खरीदा, शॉर्ट कमिंग थी प्रोडक्ट में, आपको कोई नुकसान हो गया वो प्रोडक्ट खरीदने से, आपने कोर्ट को सुना दी बात, या पहले आपने कंपनी को सुनाई, उन्होंने इग्नोर किया, आपने कोर्ट को सुना दी और कोर्ट ने माना कि आपके साथ धोखाधड़ी हुई है, तो कोर्ट आपको कंपनसेशन दिलवाएगा। कंपनसेशन कैसे हो सकती है? सबसे पहला काम ये, बेटा देखो तीनों इकट्ठे कभी नहीं मिलेंगे, तीनों में से एक मिलेगा। कोर्ट क्या कोशिश करेगी, अगर वो प्रोडक्ट रिपेयर हो सकता है तो रिपेयर, अगर पॉसिबल है तो रिपेयर करा दो, ठीक है। If repair is not possible, कई बार हो सकता है कोई खाने पीने की चीज है आपने कंज्यूम कर ली, आपको हार्मफुल इफेक्ट हो गए, अब रिपेयर की तो कोई पॉसिबिलिटी है नहीं, क्या अब रिप्लेसमेंट की पॉसिबिलिटी है? रिप्लेसमेंट तो क्या होगा ऐसे केसेस में? Refund the price paid. If repair is possible then repair, नहीं पॉसिबल है तो रिप्लेसमेंट करा दो, नया प्रोडक्ट दिलवा दो, शॉर्ट कमिंग वाला प्रोडक्ट कंपनी वापस ले लेगी, नया आपको दे देगी, नहीं तो बेटा लास्ट वन रिफंड। आप कस्टमर केयर सेंटर जाते हो, आपका मोबाइल में कोई कमी निकल गई, दो दिन हुए थे खरीदे, मोबाइल में कमी आ रही है, खुल ही नहीं रहा, प्रॉब्लम ऐसी है, इतनी खतरनाक प्रॉब्लम है कि उनसे सॉल्व नहीं हो रही, रिपेयर नहीं हो रही, वो क्या करते हैं बेटा, रिप्लेस कर देते हैं, पता है ना, कर देते हैं ना रिप्लेस। बात क्लियर? अब एक बात केस स्टडी के पॉइंट ऑफ व्यू से बेटा, कई लोग सोचते हैं अगर कोर्ट लिखा आ गया केस स्टडी में तो राइट टू सीक रिड्रेसल, अगर लिखा हुआ है कंपनी तो लिख दो राइट टू बी हर्ड। ओ भाई साहब, ये वर्ड पे ना केस स्टडी सॉल्व करना बंद कर दो, मतलब की बात समझो। अगर कोर्ट ने कंपनसेशन दिया या कंपनी ने कंपनसेशन दिया, कंपनसेशन वर्ड है और आपको कंपनी दे चाहे खुद, कंपनी ने अपनी गलती खुद एक्सेप्ट करी और आपको कंपनसेशन दे दी, तो बेटा राइट टू सीक रिड्रेसल है वो।
ठीक है, और अगर चाहे आपने कोर्ट को सुनाई है बात, चाहे कंपनी को सुनाई है, अभी तक कंपनसेशन की कोई बात नहीं हुई केस स्टडी में। Answer must be right to be heard. समझ आई बात? केस स्टडी सबसे ज्यादा इस पॉइंट पर आती है, सबसे ज्यादा। ठीक है, और बच्चे इन दोनों में कंफ्यूज है, हमेशा कंफ्यूज है। ठीक है जी, चार राइट क्लियर हुए। Fifth one, right to consumer education. बेटा कंज्यूमर को राइट है एजुकेट होने का, ठीक है। कंज्यूमर चाहता है मेरे को मेरे राइट भी पता लगे, मुझे मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी पता लगे, मुझे जो प्रोडक्ट सप्लाई किया जा रहा है कौन सा अच्छा है, क्वालिटी मार्क्स है, मुझे सब पता लगे। बेटा कंज्यूमर को राइट है एजुकेट होने का, और यकीन मानना बहुत अच्छे अच्छे बिजनेस फर्म कंज्यूमर को खुद एजुकेट कर रही हैं। लेकिन बेटा सबसे ज्यादा एक्टिव रोल प्ले किया है गवर्नमेंट ने। Government is actively participating in educating the customer. ठीक है, सबसे बड़ा रोल गवर्नमेंट का है। आप हमेशा एड देखते हो बेटा, जागो ग्राहक जागो। It is the best example of right to consumer education. बोलते हैं ना बेटा आपको, हमेशा कोई भी प्रोडक्ट खरीद रहे हो, जैसे कि बोल देता हूं इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस खरीद रहे, रहे हो तो आईएसआई मार्क जरूर देखो, गोल्ड ज्वेलरी खरीद रहे हो तो हॉल मार्क जरूर देखो। ये गवर्नमेंट आपको एजुकेट कर रही है बेटा, government is playing active part in that. पांच पांच करोड़ के ऐड खर्च रहे हैं बेटा सिर्फ आपको एजुकेट करने के लिए, और क्या कर सकती है government? This is right to consumer education. क्योंकि कंज्यूमर को राइट राइट था एजुकेट होने का, तो बेटा गवर्नमेंट ने बहुत तगड़ा पार्टिसिपेशन दिखाया अपना। क्लियर हूं मैं इस बात पर भी? ये छोटा सा ही था, ठीक है। अब एक काम करना, जब भी नोट्स खोलोगे बेटा, हमेशा अभी नहीं खोलने, जब भी खोलोगे तो क्या करोगे बेटा, हमेशा राइट टू बी हियर्ड के आगे ये तीन वर्ड मेंशन कर लेना, कस्टमर केयर नंबर या customer care centre, customer grievances cell या टोल फ्री नंबर। और जब भी पढ़ोगे राइट टू कंज्यूमर एजुकेशन, उसके ब्रैकेट में लिख देना जागो ग्राहक जागो, ठीक है। आपको याद रहेगा बेटा, पेपर में थोड़ी इतना पढ़ने का टाइम होगा आपके पास, ठीक है। आपको एक बारी में पढ़कर क्लिक होगा, अच्छा ये था, ठीक है। अब सबसे पहले बात आ गई राइट टू सेफ्टी की। अब मेरे को तो इसी की बात करनी थी, तभी मैंने सबसे लास्ट में पकड़ा इसको। बेटा देखो एक बात बता देता हूं, <clears throat> मैंने हमेशा बोला राइट से पहले क्या है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज। दस रिस्पॉन्सिबिलिटी पहले है, छह राइट बाद में। जब पढ़ेंगे तो पता लगेगा उसमें से एक रिस्पॉन्सिबिलिटी पता क्या कहती है, सिर्फ स्टैंडर्डाइज प्रोडक्ट खरीदो, सिर्फ और सिर्फ स्टैंडर्डाइज प्रोडक्ट खरीदने हैं। स्टैंडर्डाइज प्रोडक्ट क्या होते हैं बेटा, कुछ चीजों में ना क्वालिटी मार्क डिफाइन है, अगर वो क्वालिटी मार्क आप देख रहे हो तो श्योर हो जाओ कि वो प्रोडक्ट एक प्रेस्क्राइब्ड क्वालिटी से अच्छा है, ठीक है। बेटा गवर्नमेंट के पास लोग अप्लाई करते हैं कि हमारा, हम एक प्रेस्क्राइब्ड क्वालिटी से अच्छा प्रोडक्ट बना रहे हैं, हमारे को ये मार्क दे दो। तो गवर्नमेंट क्या करती है, उसको, उसके प्रोसेसेस को वेरीफाई करती है। अगर वो प्रेस्क्राइब्ड क्वालिटी से अच्छा बनता है प्रोडक्ट तो उसको वो मार्क दे दिया जाता है। जैसे कि बेटा हॉलमार्क ज्वेलरी के केस में एक प्रेस्क्राइब्ड क्वालिटी मार्क है, हॉलमार्क देख के आप ये श्योर हो सकते हो इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी होगी। इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस में आईएसआई मार्क है, फूड प्रोडक्ट में एफपीओ मार्क है, एफपीओ मार्क बोलते हैं, ठीक है। Agriculture and livestock related product में एग मार्क है, ठीक है। मधुसूदन का देसी घी है, उसको एग मार्क मिला हुआ है, लाइव स्टॉक रिलेटेड प्रोडक्ट, ठीक है ना, ठीक है। अब एक बात बताओ बेटा, आपको राइट है सेफ्टी का, राइट टू सेफ्टी क्या बोलता है? आपको प्रोटेक्ट किया जाएगा हर उस गुड्स, हर उस सर्विस से, हर गुड्स और सर्विस से, उनकी मार्केटिंग से which are harmful to the health और लाइफ। कोई भी ऐसे प्रोडक्ट की मार्केटिंग नहीं कर सकता, कोई भी ऐसा प्रोडक्ट बेच नहीं सकता इंडिया में, which are harmful to the health और लाइफ, ठीक है। आपको राइट है, मैंने मान लिया आपको राइट है, ठीक है। आप प्रोडक्ट खरीदने गए एक इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस, उसने दिखा दिया बहुत सारे प्रोडक्ट सब आईएसआई मार्क थे, ठीक है। आपका राइट तो कहीं नहीं छीन रहा है ना वो, आपको तो जो अधिकार है वो कर रहा है ना पूरा। आपने कहा नहीं तो बहुत महँगा, कोई भी सस्ता सा दिखा दो, उसने दिखा दिया सस्ता सा, आईएसआई मार्क नहीं था, आप घर पर उठा लाए, ठीक है। और बेटा क्या हुआ, जो उसके ऊपर प्लास्टिक लगा हुआ था वो सब स्टैंडर्ड क्वालिटी का था, आपने यूज किया, हाथ लगाया, करंट आ गया आपको, या बहुत तगड़ा शॉक लग गया आपको, और आप क्लेम कर रहे हो मुझे राइट टू सेफ्टी है। क्या राइट टू सेफ्टी है रियलिटी में आपको? नहीं बेटा, आपने अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी करी, पहले ये भी बता दो मुझे। गवर्नमेंट ने कहा है ऐसा ही मार्क लेना इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस, आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी अगर पूरी नहीं करोगे तो बेटा एक भी राइट नहीं मिलने वाला, भूल जाओ। सबसे पहले सीक्वेंस में आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज है, तब मिलेंगे कोई भी राइट। मैंने पहले ही कहा था मैं प्रूव कर दूँगा इस बात से आपको ये बात समझ आई बात, ठीक है। एक और रिस्पॉन्सिबिलिटी है, यहाँ पर जिक्र कर देता हूँ, मैंने एक रिस्पॉन्सिबिलिटी अभी बोल दी, बाय ओनली स्टैंडर्डाइज्ड प्रोडक्ट। दूसरे की बात कर देता हूँ बेटा, ask for a cash memo. हमेशा बिल के लिए बोलो, और बिल का मतलब वो कच्चा बिल नहीं होता, कच्ची पर्चियाँ, बिल का मतलब होता है वो बिल जिसके ऊपर टैक्सेस लगे हुए हैं, वो पक्का bill. It is the proof of purchase made. देखो एक सिंपल सी बात है, मैंने किसी दुकान से कोई प्रोडक्ट खरीदा, बिल नहीं लिया मान लो, ठीक है, मुझे नुकसान हो गया उससे, मैंने कहा मैं तेरे ऊपर केस करूँगा कंज्यूमर कोर्ट में, कंज्यूमर कोर्ट कहेगी लाओ बिल दिखाओ कि आपने परचेज की थी। बेटा अगर बिना बिल के केस होने लग गए ना तो मेरी तो दस दुकानदारों से लड़ाई है, सबको फंसा दूँगा मैं, अगर बिना बिल के केस होने लग गए। और यकीन माना एक ही दिन में पूरी दुनिया के खिलाफ केस हो जाएँगे अगर बिना बिल के केस होने लग गए एक ही दिन में। तो सबसे पहली रिक्वायरमेंट है ये आपकी, ask for a cash memo, हमेशा पक्का बिल मांगो, और कोई मना नहीं कर सकता बेटा, कोई भी मना नहीं कर सकता। कोई मना कर दे तो मुझे बता देना।
ठीक है ना, कोई मना नहीं कर सकता, आप मांगना चाहो। आप पता है क्यों नहीं मांगते? जेब से ही जाएगा कुछ, कुछ जेब से ही जाएगा। डोमिनोज, वहाँ तो आप बिल मांगना नहीं चाहते, पर वो जबरदस्ती आपके हाथ में थमा देता है, नीचे पांच परसेंट टैक्स लगा होता है, आपको लगता है यार पांच परसेंट गए, हजार का बिल था पचास और ठुक गए। सर वहाँ जबरदस्ती है, और किसी जगह जबरदस्ती नहीं। आप बिल मांग सकते हो, आप खुद नहीं मांगते, आपको लगता है अच्छा इनडायरेक्ट टैक्सेस हैं, मेरी जेब से ही जाएँगे फिर तो, ठीक है। मैं दूं बिल एक हजार प्लस अट्ठारह परसेंट है मेरे पे, एक सौ अस्सी, हाँ ग्यारह सौ अस्सी हो जाएगा। दू देता ही नहीं कोई। वैसे मैं एग्जेम्प्ट भी हूं, मेरे को बिल देना वैसे जरूरी नहीं है, क्योंकि जीएसटी लॉ बोलता है अगर कोई सर्विसेज की सेल किसी की साल की बीस लाख से कम है तो वो बिल नहीं भी दे सकता, ठीक है, राघव पब्लिकुस। <laughs> ठीक है, ठीक है जी, बात क्लियर, बढ़े आगे, ठीक है। छह राइट बिल्कुल ओके हैं क्या? ठीक है, आगे जाकर बेटा अभी सुन लो, अभी आगे जाकर हम एक टॉपिक पढ़ने वाले हैं। नोट्स में जब बहुत आगे जाओगे तब एक टॉपिक देखने को मिलेगा, डेफिनेशन ऑफ कंज्यूमर, ठीक है। अभी मेरी बात को समझो, ठीक है। डेफिनेशन क्या है, ऑल्दो बहुत छोटी है, ठीक है। देखो अगर मैं आपसे पूछूँ कंज्यूमर कौन है, तो आपकी एक जनरल सेंस बोलती है one who consume goods and service is a consumer. Simple सी बात, जो गुड्स और सर्विस को कंज्यूम करता है हर वो पर्सन कंज्यूमर है। लेकिन बेटा यहाँ पर अपनी जनरल सेंस वाली डेफिनेशन नहीं लिख कर आनी, क्योंकि बेटा डिफाइन किया गया है कंज्यूमर को, और किसने डिफाइन करा है? इटसेल्फ CONSUMER PROTECTION ACT 1986, इसने डिफाइन किया कंज्यूमर को, ठीक है। दो डेफिनेशन दी, बता देता हूं, पार्ट है डेफिनेशन के दो, first part and second part. First part goods के एंगल से लिखा गया और सेकंड सर्विसेज के एंगल से लिखा गया। लेकिन ये बात बता देता हूं बेटा, ये क्लियर करते ही ये क्लियर हो जाएगी क्योंकि वर्डिंग बिल्कुल सेम है, बस गुड्स की जगह सर्विस लिखा गया, ठीक है। लेकिन पेपर में क्या होता है, हमेशा आदत ये पढ़ने की पड़ चुकी होती है कि यही पढ़नी है यही पढ़नी है तो हो जाएगी हो जाएगी। पेपर में हम ये नहीं लिख कर आते, तीन नंबर में डेफिनेशन आती है, डेढ़ नंबर उड़ जाता है फ्री का। तो बी केयरफुल, ठीक है। डेफिनेशन में दोनों पार्ट लिखने हैं, ठीक है। डेफिनेशन समझ लो, एक काम करो बेटा, नोट्स में जरा जल्दी से खोलना डेफिनेशन, पहले आप नोट्स में खोलो तभी मैं समझाऊँगा, ठीक है। शायद पेज नंबर 139 के आसपास हो, 138 पर है नोट्स में, पेज नंबर 138 पर है। अभी सब सामने मेरी तरफ देखेंगे, डेफिनेशन निकाल लेना बहुत बढ़िया, बस सब सामने मेरी तरफ देखो, ठीक है। मैंने समझानी है, मैंने रटवानी तो है नहीं, ठीक है। वैसे मैं एक बार पढ़ देता हूं क्या लिखी हुई है। The consumer is one who buy goods for consideration which has been paid or promised or partly paid or partly promised or under any scheme of deferred payment. It include any user of such goods when such use is made with the approval of the buyer concerned, but does not include a person who buy goods for resale or any other commercial purpose.
बस बाबू बस इतनी छोटी सी डेफिनेशन, ये तो हम होमवर्क कर लेंगे, छोड़ो, रटने की कैपेसिटी बहुत हमारी। अरे सामने देखो, मैं समझाता हूं। अरे बहुत सिंपल है, डेफिनेशन को हम दो पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं, सुन लो मेरी तरफ देखो, मेरी तरफ। डेफिनेशन को हम दो पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं, टेंशन मत लो, ठीक है। दो अलग-अलग पार्ट करेंगे। देखो इधर देखो, the consumer is one who buy goods for consideration, ठीक है। मैं आराम से समझाऊंगा, हर वर्ड को क्लियर करूंगा। कहता है कंज्यूमर कौन है? The consumer is one who buy goods for consideration. Consumer वो है जिसने गुड्स खरीदा और कुछ ना कुछ कंसीडरेशन दी। कंसीडरेशन समझते हो ना, रिटर्न में कहीं ना कहीं ना कहीं कुछ दिया। विच हैज बीन पेड और प्रॉमिस्ड। हो सकता है बेटा आज ही दे दिया हो सारा पैसा, या हो सकता है उधार किया हो। एक बात बताओ, हम अपनी घर के बाहर किसी भी प्रोविजन स्टोर पे जाते हैं या किसी भी कन्फेक्शनरी शॉप पे जाते हैं, कहीं ना कहीं हमारा खाता चल रहा होता है, ठीक है, उधार पर गुड्स खरीद लाए, तो क्या हम कंज्यूमर नहीं है क्या? डेफिनेशन खुद कह रही है उधार पे खरीद सकते हो। Consumer is one who buy goods for consideration which has been paid और प्रॉमिस्ड, और पार्टली पेड और पार्टली प्रॉमिस्ड। पार्ट पे कर दो, पार्ट प्रॉमिस कर दो। बेटा वर्ड ये नहीं लिखा हुआ, हाफ पे कर दो, हाफ प्रॉमिस कर दो, ये मुकालता दूर कर लो।